आज की मेरी जर्णी है विशगपटनम से मुंबाई तक LTT एक्सप्रेस में जिसका ट्रेन नमबर है 18519 ये ट्रेन विशगपटनम से प्लाटफरम नमबर 8 से रात को 11.20 को निकल कर विजेवाडा, सिकंद्राबाद, पूने होकर महराष्टर की लोकमान्य तिलग टेमिनाल पर पहुंचती है सुबह के 4 बस कर 15 मिनिट पर मैं अजर्नी कर रहा हूं थर्ड एसी में और मेरा कोच है B5 मैंने साइड अपर बात बुक किया हुआ है और ये मेरी जर्नी होने वाली है 30 घंडे की सुबह की ब्रेकफार्स लंज से लेके डिनर तक बहुत कुछ ट्राइक करूं आज के इस एपिसोड में मैं आपको लिए चलने माला हूं और एक ट्रेन जर्नी में ट्रेंड बोरिंग करने से पहले मैंने विशक वत्नम रेलवे स्टेशन के पासवाला एक होटेल से 120 रुपे की स्पेशियल साउथ इंडियन थाली ट्राय किया जिसका टेस्ट काफी बैटरी इन था मुंबाई एक ट्रेंड के अंदर एंड़ा भी मेरी जर्नी शुरू होने वाली है ऐसे का पट्नम से मुंबाई एक ट्रेंटि तक और ग्यारा बीश को निकल पड़ी अपने टेस्ट नेशन के और याने के मुंबाई सुबह साथ बज़े के आज पास ये ट्रेंड पहुंचती है विजेवाडा जहां पर कि ये प्लाट्फॉम नंबर पांस पर कुछ पंदरा मिनिट के लिए रुपती है ब्रेक्वास के लिए यह जगा काफी सब्सक्राइब लेकिन मैं था गहरी दीन में इसलिए मैंने उसके नोंस पर यानी की काजिप्र जंग्शन में साड़े-दस बजे ब्रेक्वास्ट लिया है मैंने ब्रेकवश्ट में लिया दो इडलीट्ड वड़ा एंड़ वाइड च विया हो सै लाइक हाना आ बहुत बार इसे रेटारंट भाइव ब्रेक्फर्स्ट काफी तीरा आमने मैंने शोचा नहीं था कि तजबर जंक्चन में इतना अच्छा ब्रेकफर्स्ट मिल जाएगा क्योंकि विजे में अच्छा काशा breakfast मिल जाता है मैंने पहले भी बहुत बाद ट्राइ किया हुआ है अजी पेट जंसन में मैं पहली बाद ट्राइ कर रहा हूं यह काफी अच्छा लग इस टेन में दिन भूर पेंट्री से और बाहर से भी धिन भिन प्रकार के खाने पीने की चीजे आती से फार बहुत बहुत आपके कर लिए अभी बजानें दो पेर के बारा बजे एक साथ एक मज़ें दर के पहुंचे एक सिकंद्रा बाद उसके बात निकम पल्लिए कर दो कर दो कर दो हुआ है हुआ है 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 कि अधिया के हम पहुंच चुके हैं सिकंद्राबाद में अभी वज़ रहें लगभग एक बज़े यहां से 20 मिनिट के बाद यह ट्रेन निकलने वाली इस टाइम के अंदर आप अपना खाना बगरा ले सकते हैं लंच बगरा ले सकते हैं यहां पर बडर गशापी और आपने दोस्ते और यह वाली वरे खास है क्यूंकि यह क्लेपोर वाली जैक फ्रूट विर्यानी में दोके मैंने चाहपी शुनाद यूट्ब पेंड शोशिल मीडिया पे इसके काफी सारे वीडियोस देखे थे इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इस बार चलती ट्रेन में जेब फ्रूट बिर्यानी ट्राइ किया जाए क्योंकि ऐसे इंट्रेस्टिंग चीजे करना मुझे काफी पसंद है भाई चलती ट्रेन में बिर्यानी के मज़े वो भी क्लेपॉट जियां आप यह हंडी को देखके अंदजा लगा सकते हैं इसमें कितना सारा राइस कितना सारा मसाला ओवरल कितना बिर्यानी होगा काफी कड़क था धकन खोलते-खोलते मेरी हालत खराब होगी लेकिन धकन खोलते ही जो प्रियानी डिनर के लिए समधाल के रख लिया है अब है कि अधिक फिर मैंने शाम को मस्ट स्वीट एंड स्पाइसी बेल के मज़े लिए जिसका प्राइस था तीस रुपे भाई अपने सीट पर बेठे बेठे खाने को मेंच जाए तो क्या ही और चाहिए शाम के साथ-पच बाद ही तो इसलिए यह सई जगा है डिनर लेने के लिए क्योंकि सोलापुर में आपको अच्छा खासा ऑप्शन भी मिल जाएगा भाई मेरे पास अपना बचा कुछा बिर्या नहीं था इसलिए मैंने यहां से डिनर नहीं लिया कुछी घंटे के बाद यह 11.40 को पूने स्टेशन पर पहुंच गई पूने में यह प्लाट्फॉम नंबर एक पर रुपती है लगबग पांस मिनिट के लिए और उसके बाद यह निकल जाती है आपने डेस्टिनेशन के और यानि की एल्टीटी लोकमानियति लग सुबह की ठीक चार वजे मैं पहुंच गया लोकमानियति लग रेल्वे स्टेशन और वहां से अपने डेस्टिनेशन के आपको यह ट्रेन ब्लोग कैसा लगा मुझे कॉमें सेक्शन में जरूर बताना मिलते हैं और एक ट्रावेल फूड या फिर ट्रेन ब्लोग में डॉन् सुब्सब्सरे लोग ठीक अपने से लगई मैं यूट्वर लॉट जानल आपको यूटेव साथ टोड़ आपको यूट्यू नाल अलावाट।